Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बेटा सिक्स्थ क्लास की हिंदी की वर्कशीट है, वर्कशीट नंबर 19, जो कि 10 September की है। जो कविता हम पढ़ रहे थे उसी को हम आगे देखेंगे। जब वे चाय पीकर चले गए तो मैं अपने कमरे में जाकर आईने के सामने खड़ी हुई। कई बार मैंने अपने आप को देखा, ऐनक उतारी और चढ़ाई देखती रही कि भाई क्या सच में मेरी शक्ल लंगूर जैसी बनी या नहीं बनी। मैंने अपने छोटे भाई का टोपा उठाकर सिर पर रखा, कुछ अजीब लगा, अच्छा भी और मजाकिया भी। तब की बात थी, अब तो चेहरे के साथ घुल मिल गया है चश्मा। जब कभी उतरा हुआ होता है तो चेहरा खाली खाली लगता है। याद आ गया वह टोपा, काली फ्रेम का चश्मा और लंगूर की सूरत। हाँ, इन दिनों शिमला में मैं सिर पर टोपी लगाना पसंद करती हूँ। मैंने कई रंगों की जमा की है। कहाँ दुपट्टों का ओढ़ना और कहाँ सहज सहल सुभाती वाली हिमाचली टोपियाँ। अब यहाँ पर पांच सवाल फिर से हैं। लेखिका आईने के सामने खड़े होकर क्या कर रही थी? तो लेखिका जो है आईने के सामने खड़े होकर अपने आप को कई बार देख रही थी, ऐनक उतार चढ़ा रही थी। तो इसमें आप ये उत्तर लिख देंगे। चेहरे पर चश्मा लगाकर लेखिका के चचेरे भाई ने कौन सा शेर सुनाकर उन्हें चिढ़ा दिया? तो भाई कौन सा शेर सुनाया था कि सूरत बनी लंगूर की। तो देखिए शेर मैं आपको बता देता हूँ, आपने पिछले वाली वर्कशीट में ऐसे वाला शेर एक लिखा होगा, सूरत बनी लंगूर की। आइए देखते हैं उसको। तो फिर दूसरे क्वेश्चन में आपका उत्तर ये होगा कि ये वाला शेर सुनाया था। आइए आगे देखते हैं। तीसरा, चश्मे के साथ लेखिका को और क्या पसंद आने लगा? तो भाई चश्मे के साथ जो लेखिका का था, छोटे भाई का जो टोपा था वो भी उसे पसंद आने लगा। तो इसमें आप ये उत्तर लिखेंगे, चश्मे के साथ लेखिका को छोटे भाई का टोपा पसंद आया। सहल सुभाती वाली हिमाचली टोपियों का अर्थ लिखें। टोपियों का अर्थ है जो आराम से पहनी जा सके, वो टोपियां जो आराम से पहनी जा सके। आपको लेखिका के बचपन की कौन सी बात सबसे अच्छी लगी, अपने शब्दों में लिखिए। मुझे लेखिका के बचपन की यह बात बहुत अच्छी लगी कि वह शिमला में माल रोड पर घूमती थी। Thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel, keep supporting us, do like and share our videos.